हेलो दोस्तों, मैं हूं इंताफर, आप देख रहे हैं Informational Classes. आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं, एक छोटी सी अपडेट आई हुई है जो बिहार हाई स्कूल बहाली का जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है उसी के बारे में यह नोटिफिकेशन आया हुआ है। हिंदुस्तान पेपर का न्यूज़ है, आज ही का न्यूज़ है, चार जुलाई का है। तो उसी के बारे में एक छोटी सी अपडेट है, एक से दो मिनट में आपको समझाने वाला हूं और आपको बतलाने वाला हूं। अगर आप नहीं जानते हैं तो क्या आप भी इस बहाली में शामिल हो सकते हैं, क्या योग्यता चाहिए, इस सभी चीज़ों की भी बात करने वाले हैं इस वीडियो में, तो अंत तक देखिएगा और आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी। अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन दबा लें ताकि आपको सभी बहाली से रिलेटेड पूरे इंडिया भर में मिलती रहे जानकारी। तो देखिए, उनतीस तक देना है नियोजन का इकाई विषयवार ब्यौरा, यानी उनतीस तारीख तक, यानी उनतीस जुलाई तक किस स्कूल में कितने पद खाली हैं इन सब का ब्यौरा दे देना है। इसी के बारे में यह अपडेट आया हुआ है। और यहाँ पे बहुत सारे लोग बोल रहे हैं, देखिए कि जो स्टेट पास नहीं है क्या वो भी शामिल हो सकता है? नहीं, आप बीएड किए हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन आप अगर स्टेट पास नहीं है तो आप इस बहाली में शामिल नहीं हो सकते हैं। और जो कॉमर्स के लिए जो लोग बहुत लोग बोल रहे हैं, तो देखिए एमबीए किए हैं उनको सिर्फ मान्यता नहीं दी गई है, और एमकॉम या बीकॉम किए हैं और बीएड किए हुए हैं और स्टेट पास हैं तो आप इस बहाली में शामिल हो सकते हैं। यानी आप स्टेट पास हैं तभी इस बहाली में शामिल हो सकते हैं। यानी ग्रेजुएशन या पीजी जो भी किए हुए हैं और बीएड है आपके साथ और स्टेट पास हैं, जो 2011 में स्टेट पास जो पास हुए हैं, यानी स्टेट हुआ था 2011 में, वो पास हैं, तभी आप इस बहाली में शामिल हो सकते हैं। एक और न्यूज़ इसमें दिया गया है, मात्र बीपी की योग्यता पर शारीरिक शिक्षक के पद पर नियोजन नहीं होगा, बीपी के साथ बीपीएड होना अनिवार्य है, तभी आप पीटी टीचर बन सकते हैं। और इसमें बहुत सारे छूट भी दिए जाएंगे, जैसे भूतपूर्व सैनिकों की विधवा को मेधा अंक में दस अंकों का अतिरिक्त वेटेज दिया जाएगा। जो स्वतंत्रता सेनानी है उनके जो जिन्हें केंद्र से पेंशन मंजूर है उनके पोते पोती को भी छूट इसमें दी जाएगी। तो यह बहाली हाई स्कूल और प्लस टू के लिए है और इसकी योग्यता मैं आपको बतला दिया है, बीएड है और ग्रेजुएशन या पीजी है और स्टेट पास है तभी इस बहाली में आप शामिल हो सकते हैं। इसका देखिए आपको बताया गया है कि सत्ताईस अगस्त से इसका फॉर्म भरना शुरू होगा। पूरा डिटेल्स में आपको एक वीडियो बनाकर डाल दिया गया है, अगर आप नहीं देखें तो उस वीडियो को भी आप देख सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही है बस कि जिलेवार जो भी विषय की रिक्तियां हैं उसको मांगा गया है, तुरंत पूरा होगा। उसके बाद बहाली की शेड्यूल तो जारी हो चुका है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आपका कोई भी सवाल है तो ज़रूर करें, उसका समाधान किया जाएगा। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।